नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे यूट्यूबर की लाइफ के बारे में। यानी कि अगर आप यूट्यूबर हैं, मैं यूट्यूबर हूं या बनना चाहते हैं तो उनके लिए भी ये जानकारी होगी कि यूट्यूबर की लाइफ कैसे होती है। वीडियो पहली बार देख रहे हो तो लाइक कर देना, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। तो सबसे पहले बात करें, यूट्यूबर की लाइफ ऐसी होती है कि एक ही कमरे में उसको बिताना होता है पूरा दिन, क्योंकि उसको टॉपिक के बारे में सोचना होता है, कौन सी वीडियो कैसे किस टाइम जानी चाहिए वो सोचना होता है, कौन सी वीडियो पहले जानी चाहिए वो सो, वो आ, सोचना होता है। और कोई भी चीज़ उसके सामने घटित हो, यानी कि कुछ भी सिचुएशंस क्रिएट हो हो रहा हो, कोई काम हो रहा हो, तो उससे रिलेटेड उसको वीडियो सूझ जाए, दिमाग में आ जाए कि उसको वीडियो बनाना है उस टॉपिक पर। ऐसी लाइफ होती है यूट्यूबर की। उसको जो यूट्यूबर होता है, चाहे अगर बात करें तो चाहे बड़े प्लेटफॉर्म पे काम करता हो, मतलब बड़ा चैनल हो। और बात करूँ अपनी, तो मुझे आज थोड़ा जुकाम है, तो वीडियो अगर ऑडियो में कोई दिक्कत हो तो उसके लिए क्षमा चाहूँगा। तो आपको बता दूं कि जैसे जो मंथली अपनी वीडियोस डालते हैं यूट्यूब पर, तो वो काफ़ी महीने महीने भर सोचते हैं। आपको आप बात करें तो जो कॉमेडी चैनल्स में जिनका सबसे बड़ा नाम है, उनका भी आप कभी-कभी स्टोरी वगैरह देखते होंगे तो आ, उनका ये आता है कि थॉट नहीं आ रहा है, वीडियो नहीं बन पा रहा है, एक्स वाई जेड बहुत सारे रीजंस हो, हो जाते हैं वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। एक कॉन्सेप्ट देना, एक वीडियो में सॉल्यूशन देना, किसी भी कंटेंट पे काम करना, एडिट करना, उसके बाद पब्लिक तक पहुंचाना और पब्लिक को पसंद आए, उनका उस वीडियो में सॉल्यूशन उनको मिल जाए, ऐसे वीडियो सोचने में समय तो लगता ही है। तो यूट्यूबर की लाइफ कुछ ऐसे होती है कि उसको सबसे पहले जो काम करना होता है, पेशेंस उसके अंदर होना चाहिए, क्योंकि कोई भी वीडियो बनाने में बहुत समय भी लगता है, सक्सेसफुल होने में भी बहुत समय लगता है। और इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जो यूट्यूबर की लाइफ है वो कुछ इस प्रकार से ढल जाती है कि उसको बस काम करते रहना है, काम करते रहना है, और फल की चिंता तो करनी ही है कहीं ना कहीं अपने मन में, लेकिन काम पर ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि सक्सेसफुल तभी होंगे या फिर फल आपको तभी मिलेगा जब आप कंटेंट सुधारेंगे। अपना वीडियो जो बना रहे हैं उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे आप जब काम करने लगते हैं तो बहुत सारी चीज़ें आपके सामने निकल के आती हैं जो जिस पे आपको काम करने की ज़रूरत होती है। चाहे वो Camera के सामने कैसे आपको बैठना है, Camera के सामने कैसे आपको बोलना है, कैसे आपको इंटरेक्ट करना है अपने फ़ैन से या फिर अपने फैन से, यानी कि जो एंटरटेनमेंट की लाइन में है उनके लिए तो फैंस होते हैं, जो सेलिब्रिटी होते हैं उनके फैंस जो होते हैं, और हमारे जो यूट्यूबर्स ज़्यादातर अपने सब्सक्राइबर्स को फ़ैन नहीं कहते, या जो उनको फॉलो करते हैं, वीडियो देखते हैं, फ़ैन नहीं कहते, फैमिली कहते हैं। तो जो आपकी फैमिली बनती है आपके फेस से, आपके फेस से आपकी पब्लिक जो है, आपके जो परिवार है यूट्यूब पर बनता है, वो कहीं ना कहीं आपसे कैसे कनेक्ट होगा, कैसे आप उन्हें सेटिस्फाइड कर पाएंगे, उस पर ही आपको सोचना होता है।
और सबसे बड़ी बात, यूट्यूबर की जो लाइफ होती है वो ज़्यादातर यूट्यूबर्स एक ही कमरे में अपना सारा समय बिता देते हैं, जो कि आम आदमियों से बात करें तो उन्हें ये लगता होगा कि बोर नहीं हो जाते, क्योंकि मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं कि एक ही कमरे में अभी फ़िलहाल पूरा टाइम यूट्यूब को ही दे रहा हूँ। तो ज़्यादातर लोग मेरे से यही पूछते हैं, ज़्यादातर मेरे फ्रेंड्स ही पूछते हैं कि बोर नहीं हो जाता है कि घर पे बैठे बैठे या फिर जो भी है। तो उनको उनको मैं यही कहना चाहूँगा कि आप दो चार वीडियो बना के देखिए, आप एक दिन में एक वीडियो महीने पर डाल के देख लीजिए, अपने आप इज्जत आप किसी भी यूट्यूबर की करने लगेंगे। तो ये होती है यूट्यूबर की लाइफ। दिन भर मतलब बारह घंटे चौदह घंटे आप बात करें जो बहुत एकदम क्लियर, मतलब कि आप यू ये ऐसी बात करें कि पूरा हंड्रेड परसेंट परफॉर्मेंस जो देता है यूट्यूब पर, वो कम से कम नहीं तो बारह से सोलह घंटे तो वो एडिटिंग करने में ही लगा देता है, अगर एक दिन में उसको प्रोजेक्ट तैयार करना है। सबसे ज़्यादा काम लगता है एडिटिंग में, कैसे एडिटिंग का इफेक्ट डालना है उसमें काम लगता है। तो यूट्यूबर की लाइफ बहुत ही मुश्किल होती है, आसान नहीं होती है। जो भी कैमरा फेस करते हैं और इंटरेक्ट करते हैं लोगों से, बहुत मुश्किल हो जाता है उनके लिए हमेशा कंटिन्यू कंटेंट देना उसी प्रकार से, क्योंकि जो फैमिली होती है, जैसा कि यूट्यूब पे यूट्यूब से जो लोग जुड़ते हैं उनको हमेशा सॉल्यूशन देना बहुत बड़ी बात हो जाती है। किसी एक कंटेंट पे काम करना, हर रोज़ एक वीडियो डालना, एक या फिर जैसे एजुकेशनल है मेरा तो मैं दो तीन डाल देता हूँ। बात करें टेक्निकल की तो रोज़ एक वीडियो वो डाल देते हैं। म्यूजिक की बात करें तो हफ्ते महीने भर में, दो हफ्ते में एक म्यूज़िक आ जाता है। डांस की बात करें तो हफ्ते भर में डांस आ जाता है लोगों का। लेकिन बहुत मेहनत लगती है यूट्यूबर बनने में, ये तो आप मान लीजिए, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है। ज़्यादातर लोग यही कहेंगे, और अगर नहीं भी मानना है तो आप बस एक वीडियो रोज़ एक महीने डालकर अपने यूट्यूब चैनल बना करके डालिए। उस पे के बाद जब इतना काम आप कर लेंगे, एक वीडियो रोज़ एक महीने डाल लेंगे, तो अपने आप आप यूट्यूबर्स की इज्जत करने लगेंगे। इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गया होगा कि बहुत पेशेंस के साथ काम करना है, काम करते रहना है, कंटेंट पे ध्यान देना है, क्योंकि वही आपको आगे लेकर जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार। चैनल को Like Share Subscribe जरूर कर देना।